कि देखो यहां पर कोश्चन है कि प्राइक्ता बंटरन से संबंदित कोश्चन लेकर आएं बहुत ध्यान से सुनते रहना शिक्के को चार बार उचाला जाता है इन चार उचालों में इन चार उचालों में शीर्सों की संख्यका प्राइक्ता बंटन ग्याद करो कर यानि जितने सीर्स सकते हैं वह बता दीजिए तो सुफ्चे को चार उचाला जाता तो प्राइक्ता बंटन आप निकालेंगे एक्से के याद्रच्षिक चरह है तो क्या लिखेंगे यहां पर अ dad Wrestling तुच्ष्षिक य Vergara द्रचिक चर जो है वह हमारा क्या है चासे इकुर्स Il VI या थो एकस के मांद कौन से संभव को सकते हैं सीर्सी। की था संख्या दर सार हर dopo जो अजुह हो सकता है एक सकता हुषब्स है जियो मिले एक सीर्स मिले दो कि शीर्स मिले ग्लेएं किया इतनी बात क्लेएं अगर आपको ये काम लगता है कि चारो सिर्स मिल सकते हैं को आप उसने रहें का प्रायख्ता बंतर शितनी कंडिशन को पूछे दोने तरीके से, तो probability of head निकाल लिजे, कितनी निकल कर आएगी, head आने की संख्या कितनी होती है, probability of head, एक सिक्के पर probability of head कितनी होती है, एक बटे दो, और probability of tell कितनी होती है, वो भी होती है, एक बटे दो, clear है न, तो हम निकालने जा रहे, probability of zero head प्राप्त हो, तो इसका formula होता है कितनी बार चार बार तो लिखेंगे 4C0 कोश्चन लगा रहे हैं head के लिए तो पहले head लिखेंगे probability of head की power नीचे वाली into probability of tell की power घटा कर 4 मिसे 0 के 4 क्या समझ में आई बात 4C0 का मान 1 होता है probability of head का मान 1 बटे 2 की power 0 probability of tell की power 1 बटे 2 की power 4 तो एक बटे 2 की दो दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 तो अंसर आगे एक बटे 16 क्लियर है अगला देखें probability of एक सीर्स प्राफ्त हो चार बार उचाला गया है एक सितका सीर्स चाहिए तो probability of head पहले लिखेंगे क्योंकि सीर्स के लिए question लगा रहे है पावर नीचे वाली इंटू probability of tell की power घटा कर 4C1 का मान 4 होता है probability of head का मान एक बटे 2 probability of tell का मान एक बटे 2 की power 3 तो चार से ये चार दो से कटेगा चार दो बार गुड़े एक बटे आठ तो आंसर आगया एक बटे 4 समझ लिजे बहुत धंग से probability of x2 तो 4C2 probability of head की power नीचे वाली इंटू probability of tell की power घटा कर तो 4 को खोलो 2 पुड़ो तो 4 गुड़े 3 दो को खोलो पूरा 2 गुड़े 1 probability of head एक बटे 2 की power एक बटे 4 probability of tell एक बटे 2 की power एक बटे 4 चार से ये कटेगा तो आंसर आदेगा 3 बटे 4 दूनी 8 probability of head इक्वल टू 3, 3 head प्राप्तों तो 4 C3 probability of head की power 3 probability of tell की power घटा कर एक तो 4 को खोलो 3 पुड़ो तो 4 गुड़े 3 गुड़े 2 तीन को खोल दो पूरा 3 गुड़े 2 एक बटे 2 की power 3 है तो एक बटे 8 एक बटे 2 चार दूनी 8 कटेगा तीन से ये कटेगा और आजाएगा एक बटे 4 अब probability of x इक्वल टू 4 भी हो जकता है तो 4 C4 probability of head की power गटा कर तो बन जाएगा एक गुड़े प्राविल्टी आफ एक बटे 16 प्राविल्टी आफ टे दो की पावर जीरो कमान एक होता है तो आंसर आगया एक बटे 16 क्लियर है अब देखें यहां पर question लिखा हुआ है तास के बावन पत्तों की एक सुमिस्रित गड़ी से दो पत एक gebrachtते उत्रोतर प्रति स्थापन के साथ निकाले जाते हैं कि 11 की संक्या का प्रयक्ता बंड़ियंगात करो तो यह लगा द्रचिक चर जो है वो हमारा X है जहां पर X क्या दर्सारा है एकको की संख्या को तो हो सकता 0 1 के हो हो सकता 1 1 का हो दो पत्ते निकाले जा रहे तो हो सकता 2 1 के हो इतनी बत क्लियर है तो अगर हम यहां पर कह दें कि भैया यह है तो probability of X equal to 0 एक बीक का प्राप्त ना हो तो प्राविल्टी आओफ कि एह है कितना कि एक के होते कितने हैं चार कितने में से बावन में से इसको काट लिजिए चार एकम चार तेरा प्राविल्टी आफ एडैस एकका नहीं होगा तो बारा बटे तेरा तेरा वर मानिस कर दिया तो प्राविल्टी आफ एडैस आगया अब हम लगा रहें एकको के लिए तो जीरो एकके होंगे तो पत्ते कितने निकाले दो तो टू सी जीरो टू सी जीरो प्राविल्टी आफ एकका की पावर नीचे वाली प्राविल्टी आफ एकका नहीं की पावर घटा कर तो उसी जीरो का मान वन होता है प्राविल्टी आफ एकका एक बटे तेरा है पावर 0 लगी भी है एका नहीं 12 बटे है 13 की पावर 2 तो यह 1 हो गया यह भी 1 हो गया 12 का वर्ग 144 13 का वर्ग 119 तो अंसर आगा 144 बटे 119 तर प्राविल्टी आफ एक्स इकोल टू 1 तो 2C1 प्राविल्टी आफ एका की पावर 1 इन्ट्व प्राविल्टी आफ एकका नहीं की पावर घटा कर तो 2C1 दो को खोलो एक परो तक और एक को खोलो पूरा यानि केवल 2 आजाएगा इन्टू प्राविल्टी आफ एका माने एक बटे 13 प्राविल्टी आफ एडस का माने 12 बटे 13 तो अंसर आजाएगा बारा दूनी 24 बटे एक सो नातर प्राविल्टी ओफ X इकोल टू तो 2C2 प्राविल्टी ओफ A की पावर 2 इन्टू प्राविल्टी ओफ A डैस की पावर घटा कर 0 तो 2C2 कमान वन होता है प्राविल्टी ओफ A कमान एक बटे तेरा गुड़े एक बटे तेरा क्योंकि पावर 2 लगी भी है और प्राविल्टी ओफ A डैस कमान है बारा बटे तेरा की पावर 0 है तो यह बन जाएगा एक बटे एक सो नातर क्लियर है तो यह हो गया हमारा प्राइक्ता बंटन चलिए उम्मीद करते हैं कि प्राइक्ता बंटन का आप कोशन आप समझ गया होंगे और देख लेते हैं एक कोशन है मारे पास मान लें किसी याद रच्छी के चुने गए विद्याले दिवस में पढ़ाई के घंटो को कैप्टल एक्स से दर्साया जाता है एक्स के मान एक्स लेने की प्राइक्ता निम्लिखित है जहां के एक वास्तिविक संक्या है जहां के एक वास्तिविक संक्या है तो पी कैप्टल एक्स बराबर एक्स 0.1 जब एक्स बराबर जीरो है के एक्स जब एक्स बराबर एक है और दो है के पांच माइनस एक्स जब एक्स का मान तीन है चार है जीरो अनिता तो कहे रहा के का मान बताओ पहला पारड कहे रहा के का मान बताओ दूसरा पारड क्या कहे रहा है इस बात की क्या प्रेक्ता है कि वह निनतन दो घंटे पढ़ता है नियुनतम दो घंटे पढ़ता है इस बात की प्रहकता चाहिए तथा दो घंटे पढ़ता है ये दूसरा पॉइंट है दो घंटे पढ़ता है और तिसरा पॉइंट है अधिक्तम दो घंटे पढ़ता है अधिक्तम दो घंटे पड़ता है तो पहले केका मान निकालेंगे पहला पॉइंट लगाने के लिए केका मान चाहिए तो इन सब का योग कितना होगा इन सब का योग कितना होगा हमारा प्राविल्टी आफ एक्स वन प्लस प्राविल्टी आफ एक्स टू प्लस प्राविल्टी आफ एक्स थ्री प्लस प्राविल्टी आफ एक्स फोर बराबर एक होता है तो और प्राविल्टी आफ एक्स जीरो तो प्राविल्टि आफ एकस जीरो कमान 0.1 है प्राविल्टि आफ एकस वन के हैं एकस वराबर टू के है एकस वराबर थरी तीन दुखो के तीन दूनी है यहां एकस तीन लखिए तो पांच में जे तीन गए दो के यहाँ बद चार के पांच में से चार गए एक यानि के बराबर एक इन सब को जोड लिए तो 2 के 4 के 5 के 6 के इधर घटा देंगे तो 0.9 के बराबर 0.9 अपाउन 6 इसको काट देंगे तो 0.15 आ जाएगा के लियर है जुकिशन दूसरा पारट पढ़ने जाएंगे तो खरन नियुमतशन दो घंटे पड़ता है एश कुचकब है संकस्तर दोगंटे पड़ता है यानि प्रॉटी ऑफ टू प्रॉबेलटी ऑफ एक्सIt प्रॉविल्टी आफ एक्स-3 का मान कितना हैं एक्स-3 तो 5 में से 3 गये 2K और प्रॉविल्टी आफ एक्स-4 का मान कितना है के चाहिए यहां से देख लिजे और चाहिए यहां से देख लिजे तो 2,2,4,15,5, आज के और के का माने 0.5 जिरो पॉइंट वन फाइफ जिरो पॉइंट वन फाइफ इन्टू फाइफ 15 पच्छे पच्छत्तर 0.75 आजएगा अगला है ततता दो गंटे पड़ता है प्रवावियल्टी आफ एक्स टू पूरे पूरे दो गंटे पड़ता है जिसका माने 2 के तो 2 इंटू 0.15 यानि की पंड़ा दूनी 30 0.3 आगया probability of X अधिकतम दो घंटे पड़ता है X0 probability of X1 probability of X2 दो से जादा नहीं पड़ता तो इसका मान है 0.1 probability of X1 का मान है देख लिजे उपर probability of X1 का मान क्या है है अब प्राविटिए एक स्टू कमान टूं के था उपर तो जीरो पॉइंट वन प्लस त्रीके है कि जीरो पॉइंट वन प्लस तीन गुड़े तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं कि सारी ले लेते हैं लेकिन इंडिविज्व को एक मान पूछे तब भी हम उसको बता सकते हैं ठीक है ना तो हम सारी वैलू ना निकाल कर केबल उतना ही निकाल सकते हैं कि अगर अगर